नमस्का मैं दिनेश शर्मा आज आपको बोक्स प्लेट बताने जा रहे हूं बोक्स प्लेट फ्रोक स्कार्ट आदी में डाले जाती हैं और बस्तरों को सुंदर बनाने के लिए भी इसका परियोग किया जाता है जब भी हम कोई प्लेट डालते हैं तो उसमें कमर से ज्यादा कपडा लिया जाता है जैसे मालो हमारी कमर 14 इंच है तो हम बोक्स प्लेट जब डालेंगे तो 14 को 3 से गुना करके इतना कपडा हमें लेना है तब ही जो बस्तर हम बनाएंगे वो अच्छा लगएगा जैसे फिरोक है या स्कार्ट है तो उतना ही उसका घेरा जो है हैवी होगा और बस्तर जो है वो सुन्दर लगेगा अब बोक्स प्लेट बनाने के लिए मैं दो-दो इंच के निशान लगाऊंगे आपकी मर्ची है कि आप उसको डेड़ इंच भी कर सकते हो तो आप उसको तीन इंच भी कर सकते हो वो आप आप अपने वस्तर के डिजैन के अकोर्ड़िंग जो है छोटी बड़ी कर सकते है यह देखिये मैंने दो-दो इंच के निशान लगाए है इस एक निशान को इस निशान तक ले जाएंगे और एक पिन लगा देखती हूँ इस परकार से इस परकार रखेंगे और फिर इस दूसरे निशान को इस निशान के साथ मिला करके रख देगे यहाँ भी मैं एक पिन लगा देती हूँ यह देखिए इस परकार से यह बोक्स की परहें दिखाई देगा तो मैं इस पर सिलाई लगाती हूँ ऐसे पकड़ करके और इस पर अब फिर दुबारा से देखिए यह पिल्ट मैंने डाल दी है अब दुबारा से देखिए यह दिशान है इस निशान को पकड़ करके इस निशान पर उठा करके इस निशान को इस निशान पर लगाती है यह देखिए फिर देखिए इस परकार से जो है फिर मैंने यह दो इंश के फिर निशान लगा ले यह आप सारे में लगा ले न मैंने यह दो तिन प्लेट बनाने के लिए आपको दिखाया है इस परकार से फिर इस निशान को उठाएंगे और इस बीच वाले निशान को उठा करके रख देंगे, देखिए, दो इंच के निशान है, इस एक निशान को इस निशान पर उठा करके लगाना है, यह देखिए, इस परकार, ऐसे, प्लीट, जब भी हम कोई भी प्लीट डालते हैं, तो वस्तर में फूलनेस देने के लिए, फिटिंग लाने के लिए, वस्तरों को सुंदर बनाने के लिए, इसका परियोग किया जाता है, यह देखिए, यह मैंने इस परकार से यह डाल दी है, अभी मैं आपको इस पर प्रेस करके दिखाते हूं, कि यह कितनी सुंदर बनती है, जब हम इसको यह देखिए इस परकार से इसको प्रेस करके इस तरह से सेट कर लेंगे इस परकार यह देखिए यह प्लीड बन करके तयार हो गई है और बहुत ही सुन्दर यह देखो इस परकार से एक बोक्स की तरह दिखाई देती है धन्यवाद